Hello friends, welcome to my YouTube channel. और इस वीडियो में हम देखेंगे Moving Averages और उनके यूजेस। तो ये मैं एक नई सीरीज शुरू करने जा रहा हूँ जिसमें हम stock market बेसिक्स और उसमें जो टूल्स या इंडिकेटर्स, ऑसिलेटर्स या फिर जो भी टेक्निक, trading टेक्निक यूज होते हैं उनका हम एक्सप्लेनेशन देखेंगे, उनकी हिस्ट्री देखेंगे और उनके बारे, बारे में जो है तो टिप्स एंड ट्रिक्स भी देखेंगे और उनका प्रैक्टिकल यूज़ कैसे करना है वो भी हम देखेंगे। तो ये जो बुक है ये मेरा सबसे पसंदीदा बुक है और ये मेरा फर्स्ट टाइम जो बुक था और जो फेवरेट बुक है मेरा trading में, उसमें से हम जो है तो उसमें से थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन लेंगे। ये बुक है trading फॉर लिविंग जो एल्डर अलेक्जेंडर ने लिखा है। और आपको मेरा सजेशन रहेगा कि अगर आपको फुल टाइम ट्रेडर बनना है तो आपको ये जो बुक है ये आपको पूरा का पूरा याद होना चाहिए, या फिर उसके जो प्रैक्टिकल अप्रोच है बुक का वो आपको जो है तो आपको वो एक्वायर करनी चाहिए अगर आपको trading में सक्सेसफुल होना है तो। तो ये इस वीडियो में हम देखेंगे Moving Averages। तो Moving Averages जो है तो trading में वर्ल्ड वॉर टू के बाद आए हैं, जो कि most of the time anti aircraft जो गन्स थी उसमें यूज़ किए जाते थे उनको टारगेट करने के लिए। तो ये trading में वर्ल्ड वॉर टू के बाद में आए और ये जो Moving Averages है ये इनका प्रैक्टिकल यूज जो हुआ था वो रिचर्ड डॉन्चियन और उसके बाद में जो है तो जे एम हर्स्ट, इन दोनों ने किया था। तो रिचर्ड डॉन्शियन जो है तो उन्होंने डॉन्शियन चैनल की ईजाद की है और उन्होंने ही most of the time Moving Averages practical trading में यूज किए थे मेरिल लिंच में। और यहाँ जो है तो Moving Averages जो है तो एक पीरियड का एवरेज प्राइस दिखाता है। अगर आप फाइव डेज ई एम ए लोगे तो वो स्टॉक के प्राइस का पाँच दिन का एवरेज दिखाता है। तो उस एवरेज के ऊपर अगर स्टॉक ट्रेड कर रहा है, इसका मतलब जो है तो स्टॉक बुलिश है और उसका मोमेंटम स्ट्रांग है। अगर उसके नीचे ट्रेड कर रहा है तो स्टॉक बेरिश है और नीचे जाने की उसकी संभावना है या फिर बेरिश मोमेंटम में है। तो जितना बड़ा एवरेज रहेगा उतना बड़ा उसका इम्पोर्टेंस रहता है। तो पाँच दिन का एवरेज जो है तो मोमेंटम के लिए आप यूज़ कर सकते हो। तो ये रही आज की जो ट्रिक है। तो फाइव डे का ई एम ए जो है तो एज अ मोमेंटम इंडिकेटर काम करता है। अगर उसके ऊपर स्ट्रांगली प्राइस रहता है तो वो मोमेंटम स्ट्रांग रहता है। भी मोस्ट ऑफ द कॉमन जो एवरेजेस यूज़ किए जाते हैं वो है बीस दिन का एवरेज, उसके बाद में पचास दिन का एवरेज, उसके बाद में सौ दिन का एवरेज और लास्ट में जो इन्वेस्टर यूज़ करते हैं वो टू हंड्रेड डेज एवरेज।
और इसमें जो है तो जितना छोटा एवरेज रहेगा उसमें उतने ज़्यादा फ्लक्चुएशन रहते हैं, उसमें उतने फॉल्स सिग्नल आने की संभावना रहती है। मगर फाइव डेज एवरेज जो रहता है या फिर फाइव पीरियड एवरेज जो है तो उसको हम एज ए मोमेंटम के तरीके से यूज़ कर सकते हैं। आपको अगर किसी स्टॉक में मोमेंटम ढूंढना है इंट्राडे में या फिर पोजिशनली भी, तो उस हिसाब से हम जो है तो फाइव डेज का एवरेज यूज़ कर सकते हो। अगर आपको लॉन्ग टर्म investment करनी है तो आपको देखना चाहिए 200 डेज का मूविंग एवरेजेस, और उसमें उतने ज़्यादा चेंजेस नहीं आते। जैसे मैंने आपको कहा कि फाइव डेज मूविंग एवरेजेस आपको ऊपर नीचे होते खूब बहुत ज़्यादा होते हुए देखेगा, मगर 200 डेज एवरेज वैसा नहीं रहता। वो as a most of the time support जो ट्रेंड लाइन की जैसे काम करता है और वो प्राइस से जो है तो चिपक के नहीं चलता है। तो जैसे प्राइस दूर जाएगी उससे तो वो जो है तो उसकी मूवमेंट उतनी फास्ट नहीं होती है प्राइस की तरफ। तो एज अ उसको ट्रेंड लाइन भी यूज़ कर सकते हो 200 डेज मूविंग एवरेज को। ये रही है आज की सेकंड ट्रिक। और मोस्ट ऑफ द ट्रेडर जो ओल्ड टाइम ट्रेडर्स है तो मूविंग एवरेजेस को ज़्यादा तवज्जो देते हैं और उसको ज़्यादा यूज़ किया जाता है प्रैक्टिकल trading में। <clears throat> अभी देखते हैं trading व्यू में कि हम जो मेजर एवरेजेस है वो कैसे इंक्लूड कर सकते हैं चार्ट में। तो आपको यहाँ जो इंडिकेटर एंड स्ट्रेटजीज जो एपेक्स का आइकॉन है उस पर जाना है और यहाँ जो है तो आपको 50, यहाँ देखिए ये ई एम ए, और यहाँ जो है तो मैं एक बात बताना भूल गया कि मूविंग एवरेजेस डिफरेंट टाइप के होते हैं। तो जो पुराने टाइम में सिंपल मूविंग एवरेजेस यूज़ करते थे, मगर अभी जो है तो फिलहाल मोस्ट कॉमन यूज़ होता है ई एम ए, तो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस। तो ये जो है तो इसका इस इसके वजह से आप जो ई एम ए जो काम करते हैं इसकी वजह से आप प्राइस प्रेडिक्शन बहुत अच्छे से कर सकते हो। एस एम ए जो है तो सिंपल मूविंग एवरेजेस रहता है, मगर उसमें दिक्कत ये है कि उसमें जो सिग्नल्स आते हैं वो most of the time false signal ज़्यादा रहते हैं, वैसी दिक्कत ई एम ए में नहीं आती है। तो ये एक तीसरी ट्रिक रहेंगे कि आपको हर हमेशा ई एम ए यूज़ करना है एस एम ए के बजाय। तो यहाँ जो है तो ये एक इंडिकेटर है जो डॉक्टर स्वीट बोल के उन्होंने बनाया है, उसका नाम है E M A twenty, fifty, hundred और टू हंड्रेड। एक ही इंडिकेटर में आपको सभी ई एम ए आपको देखने को मिल जाएंगे उसमें। और इन्हें हम जो है तो कलरिंग करेंगे उनके वेटेज के हिसाब से। तो सबसे छोटा है ट्वेंटी, तो हम उसको थोड़ा सा येलोइश कलर देते हैं, ठीक है। उसके बाद में जो है तो सेकंड मोस्ट जो इम्पोर्टेंट एवरेज रहेगा वो फिफ्टी का है। तो यहाँ मैं फिफ्टी के एवरेज को जो है तो एक पिंक कलर दे रहा हूँ।
और उसके बाद में जो है तो हंड्रेड का जो एवरेज है वो उतना इम्पोर्टेंट नहीं लगता मुझे। मोस्ट ऑफ द टाइम आप देखोगे कि फिफ्टी और टू हंड्रेड जो पीरियड का एवरेज रहता है वो सबसे बढ़िया काम करता है। और ट्वेंटी का भी एवरेज आप एज अ मोमेंटम के लिए यूज कर सकते हो, वो भी मैं आपको चार्ट पे दिखाऊंगा विद एग्जांपल। और जो टू हंड्रेड का है उसको मैं उसकी थिकनेस सबसे ज़्यादा रखूंगा और उसको एक ब्लैक कलर दे देते हैं। <clears throat> तो अभी चार्ट पे देखते हैं, आप देख सकते हो कि ये banknifty का चार्ट है। तो banknifty के चार्ट पे आप देख सकते हो कि किस तरह से प्राइस जैसे ही 200 या भी जब तक प्राइस 200 के नीचे है तो ये डाउन ट्रेंड है और ये आवरली चार्ट है। तो आप देख सकते हो कि जैसे ही प्राइस 200 के पास गई उसको ब्रेक करने को उसको उसके ऊपर ब्रेक ब्रेकआउट देने में फेल हो गई, तो वहाँ से जो है तो सीधा सेल ऑफ आ गया। और आप देख सकते हो banknifty में लगभग 37,600 के लेवल से हमने 34,100 के लेवल तक सेल ऑफ देखा, वो भी लगभग सात आठ दिन में। <clears throat> तो ये रहती है पावर 200 डेज मूविंग एवरेज की। और दूसरा जो एवरेज है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो 50 का है। आप 50 के भी नीचे जब भी प्राइस 50 के ऊपर जाती है तो इसमें से हम जो है तो सिर्फ 50 रखते हैं, 20 और 100 निकाल देते हैं। और आप देखोगे कि जैसे ही प्राइस आप देखिए यहाँ 50 से जब रिजेक्शन हुआ तो अच्छा खासा सेल ऑफ आया। जब भी प्राइस 50 के ऊपर जाती है, <clears throat> आप देखिए इस कैंडल पे यहाँ ब्रेकआउट आया तो वो जो प्राइस है वो 200 की तरफ गई। तो ये 50 और 200 का जो एवरेजेस है ये सबसे बढ़िया काम करते हैं। आप इंट्राडे में भी देखोगे, किसी टाइम फ्रेम पे भी देखिए, ये दोनों एवरेजेस जो है तो कमाल तरीके से काम करते हैं। आप यहाँ देखिए ये 15 मिनट्स का चार्ट है banknifty का, और जैसे ही प्राइस 200 पीरियड के एवरेजेस के अराउंड आई तो वहाँ से रिजेक्शन के बाद हमने अच्छा खासा सेल ऑफ देखा इंट्राडे में। और पीछे भी जाकर देखोगे आप, जब भी प्राइस जो है तो वहाँ से नीचे गिरती है तो एक सेल ऑफ आ जाता है, और सेम अप्लाइज फॉर 50। तो आपको ये कॉमनली जो trading में यूज़ करना चाहिए वो 50 और 200 पीरियड का एवरेज यूज़ करना चाहिए। बाकी जो है तो 20 में आप देख सकते हो कि अगर प्राइस 20, 50 और 200 के नीचे है तो यहाँ जो है तो मोमेंटम स्ट्रांग रहता है। तो इसका जिस डायरेक्शन में भी प्राइस जा रही है उस डायरेक्शन में हमें प्राइस में एक्शन एक्सेलरेशन ज़्यादा दिखाई देता है। तो आप देख सकते हो कि जैसे ही प्राइस ये तीनों एवरेजेस के नीचे गई तो हमने लगभग 2-3 दिन में ही banknifty में अच्छा खासा सेल ऑफ देखा। जैसे प्राइस उसके आ, अंदर चली जाती है एवरेजेस के तो थोड़ी सी साइडवेज या फिर रिट्रेस होती है मेजर एवरेजेस की तरफ। मगर जब भी प्राइस उसके नीचे रहेगी, तीनों एवरेजेस के नीचे या फिर ऊपर रहेगी, तो आप जो है तो देखोगे कि उसमें एक अच्छी खासी मोमेंटम बिल्डअप होती है। आप यहाँ देखोगे जैसे ही प्राइस देखिए तीनों एवरेजेस के ऊपर गई, यहाँ से एक बड़ा सा मोमेंटम आ गया है। ये चार्ट है अपोलो हॉस्पिटल का, जो भी अभी आज के गेनर हो गए आप उसमें देखोगे या फिर लूजर हो गए, उसमें देखोगे कि जैसे प्राइस, ये देखिए ये तीनों एवरेजेस के ऊपर प्राइस गई, आप देखिए ये मोमेंटम कैसे बिल्डअप हुआ। यहाँ जो है तो यहाँ मेजर ब्रेकआउट आया और जैसे प्राइस तीनों के ऊपर गई तो एक अच्छा खासा, तो आज रेन इंडस्ट्री आज 12% ऊपर चला गया। सेम अप्लाइज फॉर बलरामपुर चीनी। आप देखिए ये तीनों के ऊपर प्राइस चली गई, यहाँ देखिए, तो इसमें जो है तो आप स्टॉप लॉस भी डिसाइड कर सकते हो। जैसी प्राइस उसके ऊपर जाती है, जो भी कैंडल फर्स्ट कैंडल थी ये तीनों प्राइस के ऊपर निकलने वाली, तो आप देख सकते हो कि ये जो कैंडल है इसका अगर लो हमने स्टॉप लॉस लिया होता तो 325 से आज 360 चल रहा है बलरामपुर चीनी। सेम इधर भी उस तरह से कर सकते हो आप। देखिए ये जो कैंडल है ये तीनों के ऊपर है, इस कैंडल का जो लो था इसको स्टॉप लॉस बना के आप रखते हैं तो आपको लगभग यहाँ से 316 से 330 तक की रैली आपको मिल सकती थी। तो ये एक आज की ट्रिक रही कि जब भी प्राइस तीनों एवरेजेस के ऊपर रहती है तो आपको लॉन्ग करना है, तीनों एवरेजेस के नीचे रहते हैं तो आपको शॉर्ट करना है। आप यहाँ देख सकते हो जेके सीमेंट में आज जो है ये देखिए प्राइस जैसे ही तीनों एवरेजेस के नीचे गई, यहाँ पहले गए, उसके बाद में फॉल आया, थोड़ा सा रिट्रेस हुआ, तो ये आपको छोड़ देना है। मगर जैसे ही प्राइस तीनों एवरेजेस के नीचे गई रही, यह आपको आपने शॉर्ट किया होता और ये कैंडल का स्टॉप लॉस, तो स्टॉप लॉस इतना छोटा है और आपको जो नीचे की तरफ रैली देखने को मिली दो दिन में, तो आप देख सकते हो कि लगभग थर्टी फोर, थर्टी फोर टेन के लेवल से हम लगभग लगभग बत्तीस सौ के लेवल पे आ चुके हैं। तो दो ही दिनों में हमने दो सौ रुपये का प्लस के लॉसेस देखे इस स्टॉक में। तो इस तरह से आप ट्रेड कर सकते हो और प्राइस में मोमेंटम आता है जब वो तीनों एवरेजेस के नीचे या फिर ऊपर ट्रेड करता है। तो ये ट्रिक आपको हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए और आप इसको जो है तो प्रैक्टिकली देखिए, इसमें भी फॉल्स सिग्नल आते हैं, बहुत सारे फॉल्स सिग्नल आते हैं, मगर आप अगर आपका स्टॉप लॉस इन प्लेस है और आप स्टॉप लॉस बराबर से फॉलो करते हैं तो आपका जो रिस्क रिवॉर्ड रहता है वो हर टाइम वन इस टू टू से भी बढ़कर रहेगा, उससे ज़्यादा ही मिलेगा। और जैसे आपकी पोजीशन प्रॉफिट में जाती है, अगर आपने स्टॉप लॉस ट्रेल कर लिया और आपकी जो एंट्री उसकी थोड़े से ऊपर लगा दिया तो आप जो है तो आपका प्रॉफिट भी जो आपकी कॉस्ट है वो भी कैप हो जाती है। अगर स्टॉप लॉस ट्रिगर हो जाता है तो उस पोजीशन से आप निकल जाइए, मगर जब कभी आपको रिवॉर्ड मिलेगा वो one is to five, one is to ten के हिसाब से मिलता है अगर आप बराबर से फॉलो करते हो। तो स्टॉप लॉस लगाना बहुत ज़रूरी है trading में, वो आपको उसकी प्रैक्टिस करनी चाहिए और वो हमेशा फॉलो करना चाहिए। तो ये रहा आज का वीडियो मूविंग एवरेजेस के बारे में, और आप देख सकते हो कि हमने प्रैक्टिकली भी देखा कि किस तरह से उसको तीनों moving averages as a momentum भी हम यूज़ कर सकते हैं मोमेंटम के एज अ मोमेंटम इंडिकेटर के बदले भी यूज़ कर सकते हो अगर प्राइस तीनों के ऊपर है या फिर नीचे है। तो आई होप सो कि ये आपके जो trading नॉलेज है उसमें थोड़ा सा एडिशन हुआ होगा मेरे जो एक्सपीरियंस है मार्केट का और जो मेरा नॉलेज है उससे। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। और अगर आपको <clears throat> मेरे, मेरी जो टेक्निक है, मेरी आइडियाज़ या फिर मेरे जो एनालिसिस है वो सीखना है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। And thank you for watching this video.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.